सलमान से पहले किसी और के प्यार में पागल थी ऐश्वर्या। इनकी लव स्टोरी ने मचा दिया था तहलका। आखिर कैसे मनीषा कोइराला के वजह से टूटा इनका रिश्ता? हेलो, आप देख रहे हैं first india filmy, मैं हूं आपकी होस्ट एंड दोस्त रजनी। salman khan और aishwarya rai के प्यार के किस्से तो आपने बहुत सुने होंगे, लेकिन आज हम उनसे रूबरू कराने वाले हैं जिनके प्यार में काफ़ी पागल थी aishwarya rai. जी हाँ, सलमान से पहले एक ऐसे शख्स के प्यार में पागल थी ऐश्वर्या कि इनकी लव स्टोरी से चारों तरफ तहलका मच गया था। वेल, चलिए आपको दिखाते इस खास रिपोर्ट में कौन थे वो शख्स। दरअसल बहुत कम लोग जानते हैं कि salman khan से पहले aishwarya rai का नाम राजीव मूलचंदानी से जुड़ा था। जी हाँ, आपने सही सुना, राजीव वही इंसान हैं जिनका अफेयर एक्ट्रेस मनीषा कोइराला के साथ भी रह चुका है। खबरों के अनुसार राजीव को लेकर मनीषा और ऐश्वर्या के बीच काफ़ी विवाद हुआ था, जिसको लेकर साल 1999 में दिए गए एक इंटरव्यू में ऐश्वर्या ने खुलकर बात की थी। ऐश्वर्या ने कहा था कि वो कभी भी राजीव और मनीषा की लव स्टोरी का हिस्सा नहीं रही। साथ ही उन्होंने ये भी कहा था कि इस मुद्दे पर मुझे काफ़ी ज़्यादा परेशान किया गया था, जिसकी वजह से मैं दिन रात रोती रहती थी। आपको बता दें कि राजीव 90 के दशक के फेमस मॉडल थे। ऐसे में ये कहना गलत नहीं था कि अगर उस दौर में किसी को मॉडलिंग में अपना करियर बनाना है तो उसे राजीव का सपोर्ट चाहिए ही था। यही वजह था कि aishwarya rai और राजीव के बीच नज़दीकियां बढ़ी। इसी बीच ऐश्वर्या ने जींस और प्यार हो गया में काम किया और उनकी दोनों ही फिल्में फ्लॉप रही। इसके बाद राजीव और ऐश्वर्या का रिश्ता भी टूट गया। दोनों के अलग होने के बाद मनीषा ने एक मैगजीन को दिए इंटरव्यू में कहा था कि राजीव ने उनके लिए aishwarya rai को छोड़ा है। इस बात को लेकर फिल्म इंडस्ट्री में काफ़ी बवाल मचा था। aishwarya rai ने भी बहुत कुछ कहा था और मनीषा ने भी बहुत कुछ कहा था, लेकिन जैसे जैसे वक्त बीतता गया ये कहानी भी पुरानी होती गई। उसके बाद सलमान और aishwarya rai का प्यार परवान चढ़ा और उसके नतीजे सभी जानते हैं। वेल, ये थी aishwarya rai की लव स्टोरी। सलमान से पहले वो किसी और के प्यार में इस कदर पागल थी कि वो कुछ भी कर गुजरने को तैयार थी, लेकिन उनकी लव स्टोरी ने बॉलीवुड में काफ़ी तहलका मचा दिया था। वेल, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और हाँ, अगर आपको कुछ राय देनी है तो कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करके ज़रूर दे सकते हैं।